दिल्ली सेवा विवाद मामले में केंद्र सरकार द्वारा लगाए गए अध्यादेश के खिलाफ aam aadmi party ने बड़ी हुंकार भरी है। दक्षिण से लेकर उत्तर प्रदेश के दौरे पर निकले सी एम Kejriwal जहां विपक्ष के बड़े नेताओं का समर्थन जुटाने में लगे हैं, तो ग्यारह जून को दिल्ली के रामलीला मैदान में aam aadmi party की महारैली होगी। विशाल रैली के जरिए aam aadmi party B J P के खिलाफ जनता की आवाज बुलंद करेगी। aam aadmi party के प्रमुख और दिल्ली सी एम अरविन्द केजरीवाल ने दो हज़ार चौबीस के पहले रामलीला मैदान में आपके शक्ति प्रदर्शन को सेमीफाइनल बताया है। दिल्ली सेवा विवाद मामले में अभी तक विपक्ष के ज्यादातर दलों का समर्थन प्राप्त कर चुके सी एम अरविन्द केजरीवाल को अभी कांग्रेस पार्टी का समर्थन नहीं मिला है। कांग्रेस से समर्थन मिलने के संकेत भी नहीं हैं, इसलिए माना जा रहा है कि राज्यसभा में ये aam aadmi party के लिए बड़ी मुश्किलें पैदा कर सकती है। विपक्षी पार्टी के तौर पर कांग्रेस पार्टी के पास राज्यसभा में सबसे ज्यादा सीटें हैं। सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को पलटते हुए सर्विसेज विवाद मामले में केंद्र सरकार द्वारा लगाए गए अध्यादेश को रोकने के लिए aam aadmi party ने पूरी ताकत झोंक दी है। इस अध्यादेश को कानून बनाने के लिए केंद्र सरकार को इससे संबंधित प्रस्ताव को संसद के दोनों सदनों यानी कि लोकसभा और राज्यसभा से पास कराना होगा। इसके बाद राष्ट्रपति से मोहर लगाने के बाद ही ये कानून अधिकृत होगा। मौजूदा स्थिति में केंद्र सरकार अपने सहयोगी दलों के बल पर लोकसभा में काफी मजबूत स्थिति में है। यही वजह है कि सी एम अरविन्द केजरीवाल ने इस अध्यादेश को राज्यसभा में ही विपक्ष द्वारा रोके जाने का विकल्प चुना है। वहीं aam aadmi party ने राज्यसभा में इस अध्यादेश को रोकने के लिए ममता बनर्जी, शरद पवार, सीताराम येचुरी, उद्धव ठाकरे, नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव, अखिलेश यादव का समर्थन प्राप्त कर लिया गया है, लेकिन कांग्रेस पार्टी से अभी तक समर्थन नहीं मिला है। कांग्रेस पार्टी के इकतीस राज्यसभा सांसद हैं। दरअसल राजनीतिक विश्लेषकों की माने तो aam aadmi party के लिए राज्यसभा में बिना कांग्रेस पार्टी के समर्थन के केंद्र इस अध्यादेश को रोकना बहुत मुश्किल होगा। कांग्रेस के इकतीस सदस्यों का राज्यसभा में आपको समर्थन ना मिलना सीधे सीधे बीजेपी को फायदा पहुंचाएगा। वहीं इस मामले में कांग्रेस पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता अनुज आत्रेय से इस मामले पर सवाल किया गया तो उन्होंने बताया, कांग्रेस के प्रदेश संगठन ने अपना निर्णय शीर्ष नेतृत्व को दिया है। हम किसी पार्टी विशेष पर नहीं बल्कि नैतिक आधार पर उन्हीं बातों का समर्थन करेंगे जो न्याय संगत हो।